हलो माई दियर फ्रेंट्स वेलकम टू लखी एजुकेशन और आज हम देखेंगे एक बहुत इंट्रेस्टिंग टॉबिक है गांधी इर्विन पैक्ट हालंकि यह जो गांधी इर्विन पैक्ट है यह इसी टॉपिक के अंदर है सिविल डिस ओविडेंस मुव्मेंट हम पढ़ रहें क्लास टेंथ की हिस्ट्री और चैप्टर नम्मर त्री हमारा चला है रेटेलियसन इन इस्ट्रकल ऑफ बिल्टेस एं सब इने अबग्या आंदोलन सब इने सब इने का मतलब है बिनम्रता पूरवक यहां पर जो काम किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा बिनम्रता पूरवक किया जाएगा नोन वाइलेंस मतलब यहां पर नोन वाइलेंस को बोलो किया जाएगा कोई भी वाइलेंस नहीं किया रखा है उसको आप क्या करेंगे मानने से इंकार कर देंगे किसी ने आग गया दी उसको मानने से इंकार करना क्या कहला था है अवग्या अंदोलन तो यहाँ पर क्या किया गया है इसको हिंदी में बोलते हैं सबने अवग्या अंदोलन गांदी जी ने मुवमेंट चलाया था बिनम्मरता पूरवा केनों ने अंग्रेजों का लो था उसको ब्रेक किया और कौन सा लो था सॉल्ट लो उसको ब्रेक किया था और गांधी जी ने एक डांडी मार्च निकाली थी अपने सावरमती आस्रम से डांडी तक अपने कुछ 78 फोलोवर्स के साथ जाते हैं और जो सॉल्ट लो था उसको ब्रेक करते हैं पहले के टाइम पर गांधी जी के टाइम पर ये मुवमेंट ध्यान रखना 1930 के सम्तिंग स्टार्ट हुआ था तो इस समय हमारी देशवासियों को नमक बनानी की भी परमिसन नहीं दी थी नालाइक अंग्रेजों ने क्या कर रखा था पूरी की पूरी चीज अपने कंट्रोल में ले रखी थी और तो और मतलब नमक मनाने पर भी टेक्स वेक्स या ऐसे काम करते थे तो गांधी जी ने इस चीज़ को मतलब संग्यान में लिया और सिंपल सी बात है ये हमारा इंड 1557 में सबसे बड़ा अंदोलन हो चुका था अठासो सतामन की करांती जिसमें हमने अंग्रेजों को धूल चड़ा दी दी एक बार तो खार दिया था मगर फिर हमारे ही जो प्रिंसली स्टेट थे उन्होंने सबोड गिया पिर उसके बाद आपको पता इंडियन नेशनल कॉं पंगाल का विवाजन होता है और यहां पर स्वेदेशी आंदोलन भी चलता है स्वेदेशी मूवमेंट भी चलता है और इससे पहले आपको रॉल एटेक्ट आ चुका था रॉल एटेक्ट के खिलाफ में जलिया बाला बाग में मीटिंग हुई थी वहां पर भी अंग्रेज वालों को मतलब यहां चोरा-चोरी ब्लेज में क्या कर दिया था जला दिया गया था जिसकी वज़े से अंदोलन गांदी जी ने बंद कर दिया फिर साइमन कमीशन का ब्रोध करते करते हमारे जो लाला-लाथ्पत राय जी है वो उनको मतलब लाठी लगने की बज़े से उनक क्या-क्या इसके अंदर होता है वही होगा simple सी बात है आंदोलन का हमारा system सेम था कि हमें स्वराज चाहिए हमें मतलब अपना राज चाहिए और इसमें वही है simple सी बात है boycott भी होगा भारति जो लोग है वह बिदे सी चीजिजों का boycott चीज़ है उनका बख़ट करेंगे और जितने भी स्कूल को लेजे जहें उनको छोड़ेंगे गवर्मेंट जोब हैं उनको रिक्वेस्ट की जाएगी गवर्मेंट इंप्लोई को कि आप अंग्रेजों की नोकरी करना बंद करो यह सारे माध्यम अपनाएं जाएंगे भारतिय के द्वारा और अंग्रेज सिंपल सी बात है अंग्रेज उसका रेटेलियेट करेंगे और भारतियों पर बहुत बुरी तरह से प्रहार करेंगे ठीक है तो यह सारी चीज़ें होंगी इसमें तो सबसे पहले मैं Civil Disobedience Movement को स्टार्ट करने से पहले एक रेजोल Swglass किया जाता है 1785 म congres जो की 1885 में बनी थी और मैंने बताया था इसका हर साल जनरली कहीं न कहीं भारत में veggie conference हुआ करती थी तो इसका एक session हुआ था लाहुर's होगा था आज गिट में लाहुरर पाकिस्तान में अगर पाकिस्तान आपको पता ननाप की बाती थी थी था तो फाकिस्तान की अगय हुआ हुआ करती है दिश्एमबर 1929 को कहां पर होती ए लाहुर's सेसन होता है और कॉंग्रेस एक क्रस्ता पास करती है कि तो अप्टेन कम्प्लीट सुराज अंदर दा लीडर्श को जहालाल नहरू की भारत को अब क्या करना है पूर सुराज प्राप्त करने के लिए पहली बार यहां पर एक पास किया गया था इंडिया नेशनल कॉंग्रेस को उधारा और किसकी लीडर्शिप में पंडे जवालाल नहरू की लीडर्शिप में भारत क्या करेगा कम्प्लीट सुराज मतलब प्राप्त करेगा किस से अंग्रेजों से तो यह रिजोलूशन पास हो जाता है 30 दिसमबर 1929 इसी के बाद स्वराज प्राप्त करने के लिए गांदी जी क्या करते हैं एक फेमस डांडी मार्च निकालते हैं एक डांडी यात्रा पर निगल जाते हैं कहां से अपने सावर मती आश्रम से डांडी बिलेज तक जाते हैं और यह डिस्टेंस है लगबक 385 किलो मीटर धिया तो मैं गलत दे रही है आप इसको सही कर लेना ठीक है तो इतनी दूरी तक यह मतलब यात्रा तै करते हैं कौन तै करते हैं गांदी जी कहां से निकलते हैं सावर मती आश्रम से डांडी बिलेज तक जो कि यह कॉस्टल बिलेज है ठीक है और कितने लोगों के साथ 78 पॉलोव मैंना भी बताया था कि इससे पहले हमें भारतियों को नमक बनाने का अधिकार अंग्रेजों ने छी लिया था हम नमक नहीं बना सकते थे तो गांदी जी नो बोलन नहीं अब बहुत हो गया अब हम नमक बनाएंगा और गांदी जी ने यहां पर नमक बनाया अब सिंपल सी बात है जब गांधी जी नमक बनाएंगे तो अंग्रेज भी देख रहे होंगे तो अंग्रेज वहाँ पर आ गए अंग्रेजों की मतलब cover करने में गांधी जी को समय लगा तो ये पैदल यात्रा निकाली थी तो गांधी जी के साथ पूरा की पूरा कारवा जुड़ गया था बहुत सारे लोग भारतिय गांधी जुड़ चुके थे और सरोजनी नाइडू भी गांधी जी के साथ हुआ करती थी उस समय ठीके इसके बात अब मैंने बताया था जैसे इन्होंने नमक वक बनाया तो अंग्रेज सीधी बाते इसको पसंद नहीं करेंगे तो अंग्रेजोंने पहले से जादा बुरी तरह से मतलब भारतियों को यहां पर प्रतारित किया लाठी चार्ज गिया और गांधी जी ने बोल दिया था कि जो भी इस मुवेंट भाग लेंगे वो नोन वाइलेंटली रहेंगे मतलब वाइलेंस का इस्तेमाल नहीं करेंगे और सत्यागरे का पालन करेंगे सत्यागरे का पालन का मतलब यह यह कि वो हिंसा नहीं करेंगे और सत्य बोलेंगे तो उन्होंने यहां पर जो अंदोलन का तो आगे बढ़ते रहे और कुछ भी जवाब नहीं दिया कोई भी प्रती उत्तर नहीं दिया किसको अंग्रेजों को डंडे खाते गए पिर गांदी जी ने साथ की साथ में इसी मुवमेंट के दौरान महिलाओं को आगरे किया कि वो भी धरने पर बैठे वो भी हमारा साथ दें देखो को अब सीधी सीधी बात है जब सब हम मिलकर मदलब आंदूलन करेंगे तो अंग्रेजों पर क्या बनेगा प्रेषर बनेगा तो लोग तो जड़तम जड़े होए थे मेल जड़त्目ते गांदी जी जी के साथ गांदी जी ने यहां पर महिलां को भी आगरे किया उनको भी बोला कि आप भी क्या करो धरना दो यह जो wine shops हैं बिदेशी opm shops हैं इनके सामने आप धरना दो और गांधी जी ने लोगों को बोला कि आप बिना permit के salt बनाओ पहले अंग्रेजी उसे permit लेना पड़ता था मगर गांधी जी ने खुदी law break कर दिया तो कहा कि अब आप बनाओ कोई दिक्कत नहीं और कोई कुछ कहे तो हमें मिलकर आंदोलन चलाई रहें ठीक है इन्होंने मतलब लोगों को कहा गांधी जी ने लोगों को कहा कि आप imported जो गोट से उनको जला दो विदेशी जो बसत रहें उनकी क्या कर तो हुली जला दो चर्खे का इस्तेमाल करो स्वधेशी चीज़ों का इस्तेमाल करो विदेशी चीज़ों का इस्तेमाल मत करो विदेशी चीज़ों का boycott करो ताकि स्वधेशी चीज़ों से स्वधेशी लोगों को अपने देश के लो गांधी जी ने लोगों को बोला कि आप वीदेसी भस्तूं का भी इस्तिमाल करना क्या करतों किया गडिक्षा करो लोकल गुट्स का इस्तिमाल करो सवधिसी ह instagram डरो स्टूडesz्य को बला कि आप भी अपने जितने स्कूल और कोलेज हैं उनको क्या करो गॉर्मेंट इंपलोई थे उनसे भी खा गया कि आप भी जो मतलब अंगरेजिवों के लिए जो सेवाएं दे रहें अपनी उन जिन जिन पोश्ट परमियाप उनसे रेजाइन करो तो गॉर्मेंट के जो एंपलोई थे उन्होंने अपनी बहिसकार करने लगे विदेशी सामन की होली जनाने लगे तो सीधी सीधी बात हैं अंगरेज चुपनी बेटिंग अंगरेजिवों ने भी यहाँ पर लगबग लगग साथ हजार लोगों को 60,000 लोगों को जेल में डाल दिया बहुत बड़ी मात्रा होती है बहुत बड़ा लेवल पर क्या किया भाग लिया था इंपोर्डेंट वीचर ओप दिस मूवमेंट वॉपन बहुत बड़ी संख्या में भाग लिया था अब सिंपल सी बात है जितना ज़्यादा बड़ा नंबर होगा आंदोलन करने में उतना ही ज़्यादा सामने वाले पर प्रेसर पड़ होती है और इंग्लेंड में होती है तो दूसरी वाली जो राउंटेबल कॉनफरेंस हुई थी उस राउंटेबल कॉनफरेंस में गांधी जी ने भाग लिया था ठीक है और सेकंड वाली जो राउंटेबल कॉनफरेंस हुई थी उसमें एक समझोता पास हुआ एक पैक्ट सा हुआ था किसके बीच में पास हुआ था लौड एर्विन एंड गांधी जी के पीच में पास हुआ था ठीक है यह इंपोर्टेंट चीजे यह यह पता आपको याद रहेना चाहिए कि जो लौड एर्विन थे उस समय भारत के हमारे बारत के बाइसरोय और यहां पर जो गवर्णर जन्रल उप इंडिया उसी को बाद क्या बोला जाने लगा बाइसरोय बोले जाने लगा तो बाइसरोय थे लौड एर्विन उस समय जब यह आंदोलन चल ला था और मातमा गांधी और इनके बीच में जो समझाओता हुआ बात कर दी यह बात कर दी यह बात कर दी अंग्रेजों ने मगर यह नहीं कहा था कि कब भारत को डॉमीनेन स्टेटस दिया जाएगा इसकी कोई बात नहीं कही दी इसको बोलता कि फ्यूचर में हम आपको डॉमीनेन स्टेटस दे देंगे मगर कब दिंगे ये नहीं बताए गया तो Dominion Status आप ध्यान रखना Dominion Status का मतलब है भारती आप सरकार चलाएंगे मगर किस के अंडर में चलाएंगे Bitsers के अंडर में चलाएंगे अब तक जो सरकार चला रहें वो Bitsers ही चला रहें भारतियों की जो हिस्सेदारी है बहुत कम है अब भारतियों को मोका दे जाएगे कि आप सरकार चलाएंगे मगर आपके बॉस कौन रहेंगे बॉस रहेंगे अंग्रेज ठीक है complete freedom नहीं है मगर ये क्या Dominion Status तो कम से कम something is better than nothing अभी तक तो कुछ भी नहीं है कुछ तो मिलेगा पीसे बाद में ये status भी गथम कर देंगे खेर अंग्रेजों ने सिर्फ Dominion Status देने की बात कही थी जो कि दिया भी नहीं इसको दिया भी नहीं सिर्फ मतलब ऐसे ही बहलाने के लिए कह दे हम आपको Dominion Status दे देंगे गांधी जी participated in the second round table conference मैंने बताया था गांधी जी ने second round table conference में भाग लिया था जो 1931 में ही हुई थी और विचवाच called for Indian constitutional reforms और इस round table conference जो अंग्रेजों ने बुलाई थी इसका परपज ये था कि अब अंग्रेज क्या चाहते हैं कुछ सुधार लाना चाहते हैं गवर्मेंट में कुछ सुधार लाना चाहते हैं उसी सुधार के लिए भारतियों को नोने इनवाइट गया कि आप बताओ क्या करें क्या ना करें डिसकास करने के लिए खेर एक खानापूर्ती थी और आपको पता इसके बाद भारत में एक एक्ट बनता है Government of India Act 1935 तो ये जो Government of India Act 1935 एक प्रकार का ऐसे समय लोगे Constitution ये बनना था इसी के लिए इसी के लिए इनको बलाए गार था भारतियों को कि आप भाई बताईए आप कुछ अपने सजेशन्स दीजिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए और इसी समय ये मुवमेंट भी चला था तो गांधी जी से वो इसलिए भी बात करना चाहते थे ताकि मुवमेंट को रोका जा सके ठीक है ये चीज़ा आप ध्यां रखना और और मैं बता दूं आपको 1919 में अंग्रेज एक एक्ट लेकर आये थे जिसका नाम था Government of India Act 1919 और ये एक प्रकार का एक रिफॉम था जिसके तहत मतलब सरकार में बहुत सारे चेंजेज लाए गए थे और इसमें ये लखा था कि 10 साल बाद इसका रिव्यू किया जाएगा और 10 साल तक देखा जाएगा क कि गवर्मेंट में कुछ जो चेंजेज किये गए उसका भारत में कुछ अच्छा प्रवाब पढ़ाया नहीं पढ़ाया उसी के लिए आपको मैं बता दू साइमन कमीशन आया था मैं ये पहले भी बता चुका हूँ साइमन कमीशन का प्रपजी ये था कि 1939 में जो एक्ट स उससे कुछ पॉजेटिव चेंजेज आये या नहीं आये और साइमन कमीशन ने जब अपनी रिपोर्ट जमा करा थी तो उसके बाद फिर ये राउंटेवल कॉन्फरेंसे होती है और फिर जो साइमन कमीशन अपनी रिपोर्ट दी ती उसके जो रिकमेंडेशन थी वो फिर 19 1935 के एक्ट में अंग्रेजों ने एड कर दी तो गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि आज की डेट में जो हमारा भारत का सम्मेदान है तो यह जो भारत का सम्मेदान है इसमें 395 आर्टिकल्स है 395 आर्टिकल्स और्जिनली थे तो इन 395 आर्टिकल्स में बहुत सारे आर्टिकल्स मोर्दन 200 आर्टिकल्स सीधे की सीधे कॉपी कर लिए कहां से 1935 के गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो अंग्रेजों ने बनाया था तो इसी 1935 एक्ट को बनाने के लिए कुछ रिफॉ प्रोवाइड करेंगे डॉमिनेंट स्टेटेस प्रोवाइड करेंगे ठीक है गांधी जी अंसैटिसपाइड भारत आते हैं लोट कर आते हैं क्योंकि इसमें कुछ कंकुलूजन निकला नहीं अंग्रेजों ने कुछ किलियर किलियर कोई बात की नहीं थी और गांधी जी न कुछ कोंग्रेज तो यहां पर कहानी खतम होती है और हमारा सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर सकते हैं में 2021 और 20 यह मतलब अपडेटर से लेवस मैंने आप डाल दिया है पूरा की पुरा आपको स्लेवस मिलेगा साथ की साथ में आप ओल्ड वीडियो जें उनका भी एक्सेस प्राप्ट कर सकते हो अपडेटर नोट्स यहां पर मिल जाएंगे आपको बहुत सारे वीडियो जें औ और अपना best to best अपने sht में marks हासिल करें so thank you thank you so much keep learning keep enjoying and god bless you all